ये खीरा हाइब्रिड खीरा है और इसकी खेती जैविक तरीके से polyhouse में की जा रही है। और आप देखेंगे इस पर अधिक और अच्छा उत्पादन लेने के लिए इसकी जो नई नई कलगी हैं नीचे से निकल रही हैं, उनको तोड़ा जा रहा है। ये टूटी हुई नीचे पड़ी हुई हैं और इनको क्लिप की सहायता से एक रस्सी पर क्लिप किया जा रहा है, जिससे सीधा का सीधा ऊपर तक इसकी बेल चले और नीचे ज़मीन पर ना रुके। अगर ज़मीन पर रुकेगी या गिरेगी तो जो खीरा है वो ख़राब होगा और उसमें जो क्वालिटी है वो मेंटेन नहीं हो पाएगी। क्योंकि polyhouse में अधिकतर वही सब्जियाँ की जाती हैं जो जिनका सीज़न नहीं होता, जो सीजनल नहीं होती और उनको सीज़न से पहले मार्केट में उतारा जाता है, जिससे उनकी अच्छी कीमत मिल सके और उनसे जो भी किसान हों जो polyhouse में उसकी खेती कर रहे हैं, अच्छा मुनाफा कमा सकें। आज मैं एक ऐसे ही polyhouse में हूँ जहाँ पर खीरे की खेती की जा रही है। तो साथियों, आज हम इसके बारे में देखेंगे कि इस खीरे की खेती को उन्होंने कैसे किया है और इसमें ये कितना मुनाफा ले रहे हैं और इसको करने के लिए हमें किस तरह से किन चीज़ों का ध्यान रखना होगा। तो आप बने हुए हैं अपने यूट्यूब चैनल agriculturechaupal पर। अगर आप पहली बार हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट के द्वारा अपनी राय रखें कि यह वीडियो आपके लिए कितने आ, काम का है, कितने फ़ायदेमंद है।
इसमें कम से कम नहीं तो एक साल में बारह लाख रुपए बचते हैं।
बारह लाख रुपए बच जाते हैं।
हाँ जो हम लोगों का खर्च काट कूट के बारह लाख रुपए बचते हैं।
क,
तीन फ़सलें इसमें कर लेते हैं।
के, तीन फसल जैसे अभी खीरा किया है
हाँ फिर खीरा करके टमाटर कर देंगे, फिर धनिया कर देंगे मतलब इसमें लगा ही रहता है। बगैर सीज़न का इसमें होता है, जो होता है वो बगैर सीज़न के होता है।
तो अभी आपको एक डेढ़ साल हो गया इस polyhouse को लगाए हुए।
हाँ एक साल चार महीने हो गए।
तो पहली साल में अगर देखें तो पहली साल में क्या कुछ बचत रही इसमें?
हाँ बचत रही साहब छः हज़ार छः लाख रुपए बचे।
छः लाख रुपए। पहली साल में क्या क्या लगाया था फसल में इसमें?
खाली ये पूरे में खीरा ही खीरा था।
खीरा खीरा था।
और इन साल तो इसमें वो लगा दिए, मिर्च लगाई है।
अच्छा, कितना ये एरिया होगा?
ये एरिया है साहब एक एक हेक्टर समझो चार बीघा ठोर है।
ये खीरा कब लगाया आपने?
आज बीस दिन हो गए। बीस दिन खीरा लगाए हो गए, इसमें फूल आ गया बीस दिन में, फल भी आ गया बीस दिन से साहब।
बीस दिन में। बीस दिन से
अब ये बीस दिन का आया, इसमें दो क्लब लग चुकी, तीसरी क्लब लग रही है।
ये बीस दिन का है अभी। अच्छा, ये खीरे की वैरायटी कौन सी है?
वेराइटी तो वो है हाइब्रिड, और इस खीरे को एकदम हरा ही रहेगा ये। ये बाहर जाता है मॉलों में।
ये कड़वापन तो नहीं आएगा इस खीरे में?
नहीं नहीं, इसे अंदर कड़वा है।
हाँ कड़वा तो बिल्कुल ही नहीं।
कड़वा नहीं है बिल्कुल भी।
हाँ।
अच्छा ये इसके लिए आपने लगाने के लिए तैयारी क्या करी पहले? क्या इसकी एक तो ये पेड़ बनाया है,
एक तो बेड बनाया था, फिर इसमें पहले खाद डाली, गोबर खाद गोबर खाद डाल के फिर इसके बेड बनवाए, फिर इसमें अपने आराम से इसकी शटर फटर जो बिछाई ये पाइपलाइन, पाइप हाँ।
गोबर खाद, ये उसके उसके लिए ये
पहले जहाँ पे वो डरी बैठा थे अब के उतार दइए।
मल्चिंग
हाँ।
हम्म, मल्चिंग थी, मल्चिंग
मल्चिंग हटा दी है अभी।
हटा दिए गंदी हो गई वो
हटा दी है इन साल,
हाँ
ज़्यादा।
गंदी हो गई।
अब की बार दोबारा से नहीं लगाई है मल्चिंग, अब की अब की बार बिना मल्चिंग के किया है।
बिना मल्चिंग के किया है तो बिना मल्चिंग के भी बढ़िया है हमारी फ़सल।
बढ़िया है फसल बिना मल्चिंग के भी, मतलब खरपतवार वगैरह या कुछ नहीं है।
हाँ जी। कोई नहीं साहब, हमारी सफ़ाई होती रहती है।
कुछ नहीं तुम्हें एक पत्ता नहीं मिला को पूरे में।
पूरे में ये ये रहती है माता जी, यही करती रहती हैं, ये सफ़ाई करती हैं।
हाँ। अच्छा अच्छा। अच्छा गोबर खाद के अलावा और कोई और वैसी रासायनिक खाद?
और कोई खाद नहीं, और कोई खाद नहीं डालते हम, ये तो सादा ही होता है माल, वैसे नहीं, इसमें कोई केमिकल कोई नहीं डालते।
केवल मतलब जैविक खेती है एक तरह से, देश देसी खेती मतलब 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 बिना किसी दवाई के
हाँ जैविक खेती, हाँ देसी खेती, बिना दवाई के, बिना वा के, खाली गोबर की खाद है पशु की बस।
गोबर की।
हाँ और कोई नहीं,
इसकी बाकी रोग वोग के लिए कोई दवाई फवाई नहीं।
कोई कोई दवाई नहीं, अपने आप ही इसमें मच्छर भी आता नहीं, अंदर से बंद रहता है लॉक, कोई मतलब ही नहीं इसमें, कोई कीटाणु नहीं आता है, कोई मतलब है।
अच्छा इसमें polyhouse में इतने एक हेक्टेयर बनाने में कितनी लागत आ गई होगी polyhouse की?
जहाँ में साहब आ गए करीब चालीस लाख रुपए आ गए।
तो इसमें कोई सब्सिडी वगैरह मिली गवर्नमेंट की तरफ से?
हाँ मिली, उन्नीस लाख रुपए मिले, उन्नीस बीस लाख।
कितनी? उन्नीस लाख रुपए।